पके आम से टेस्टी मिठाई Kaise banaen, आज मैं वो तरीका बताने वाली हूँ और ये दुकान से बिल्कुल भी कम नहीं लगने वाली है और इसका लुक देख सकते हैं बिल्कुल ही कीमती लग रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं बहुत ही टेस्टी और बिल्कुल ही आसान तरीके से पके वाले आम की टेस्ट से भरपूर महंगी मिठाई जो काफ़ी टेस्टी लगेगी और बनाना इसे मिनटों का खेल हो जाएगा और जितने भी सामान है आपको आराम से घर में ही मिल जाएंगे। तो सबसे पहले आपको लेने हैं पके हुए आम और मिक्सर में पीस के इसे प्योरे बना लेना। ये देखिए मिक्सर में डायरेक्ट पीसना है, इसमें पानी वगैरह कुछ भी नहीं डालना है। अगर एक कटोरी आपको पके हुए आम के पल्प है तो अब मैं उसके अनुसार सबकी आपके मात्रा बताने वाली हूँ, इसीलिए आप सबसे पहले आप एक कटोरी या फिर कोई बर्तन की नाप की तरह आप सेट कर सकते हैं। तो वही कटोरी से मैंने एक कटोरी डाला है ये पके हुए आम के पल्प और इसे अच्छी तरह से आपको लगातार पकाते रहना है। अच्छी तरह से पकाना है जब तक जब तक इसका जो कलर है, कलर हल्का सा चेंज ना हो जाए। तो ये देखिए हल्का सा कलर अभी ही आपको चेंज लग रहा होगा, लेकिन इसे अभी और पकाना है। एक्स्ट्रा जितना भी पानी है इसके अंदर सभी को हल्का सा आपको सुखा लेना है और ये काम करने में आपको लगभग छः से सात मिनट लग ही जाएंगे। तो छः से सात मिनट में ये देखिए पके हुए आम थोड़े से कम हो चुके हैं और थोड़ी सी ये पेस्ट है वो बहुत ही अच्छी तरह से गाढ़ी भी हो चुकी है। अब चलिए आगे का प्रोसेस कर लेते हैं। तो जिस कटोरी से आपने आम के पल्प डाले थे तो वही कटोरी से आपको आधा कटोरी डालना है चीनी। और अगर आम आपके ज़्यादा खट्टा है तो एक दो चम्मच बढ़ा सकते हैं, नहीं तो आप ये माप परफेक्ट रहेगा। और सभी को अच्छी तरह से आपको मिक्स कर लेना है। ये देखिए बहुत ही अच्छी तरह से आपको लगातार चलाते रहना है और अगर थोड़े से ज़्यादा आपको चीनी डालना है तो अभी डाल सकते हैं या फिर चेक करके आप बाद में भी डाल सकते हैं। इसके लिए थोड़े से आप चीनी को थोड़ा सा पीस के रख लें मिक्सर में ही, उसके बाद आप चेक करके डाल सकते हैं। उसके बाद मैंने तीन से चार कुटी हुई इलायची डाली है ताकि इसमें अच्छा सा फ्लेवर आए। और इलायची डालने के बाद फिर से मैंने चला दिया है और ये आप देख रहे हैं अभी कोई भी कलर वगैरह मैंने ऐड नहीं किया है, बिना कलर के ही ये मिठाई बहुत ही परफेक्ट बनेगी। ये देखिए बहुत ही अच्छा सा कलर भी आ चुका है। अब मैं डालने वाली हूँ कुछ चीज़ें और जिससे इसका सॉफ्टनेस बढ़ा रहेगा। तो वही कटोरी से मैंने डाला है उतना ही ये देखिए मिल्क पाउडर, आपको मिल्क पाउडर लेना है और जितने आम के पल्प थे ना बस उतना ही आपको लेना है। तो मैंने अभी थोड़ा सा रख दिया है, पहले अच्छी तरह से मैं मिलाऊंगी, उसके बाद फिर से मैं डालने वाली हूँ कि जितने भी इसके लम्स है, गांठें हैं, सब अच्छी तरह से मिल जाए। और हाँ, एक बात आपको ध्यान रखना है, मिल्क पाउडर दो तरह के होते हैं, एक होता है डेयरी वाइटनर और एक होता है स्किम्ड मिल्क। तो आपको स्किम्ड मिल्क लेना है। अगर डेयरी वाइटनर वाले लेंगे तो थोड़े से मुंह में लगते हैं, ये च्यूई हो जाते हैं, इसीलिए आप थोड़े से आप स्किम्ड मिल्क अगर आप ढूंढेंगे तो आराम से मिल जाएंगे। बड़े जहाँ आपके दुकानों के दिखेगी बड़े बड़े मिठाइयों वाली, उसके अगल बगल जो राशन के दुकान होते हैं ना, उसमें आराम से आपको ये दूध मिल जाएगा। उसके बाद मैंने डाला है नारियल का भूरा, ये देखिए थोड़ा सा मैंने डाला है, अगर आपके पास है तो डाल सकते हैं, इससे मिठाई थोड़ी सी और टेस्टी बन जाएगी। अगर नहीं है तो आप फिर वही डेयरी वाइटनर जो मैंने मिल्क पाउडर डाला है उसकी मात्रा थोड़ी सी आपको बढ़ा देनी पड़ेगी और अच्छी तरह से सभी को मिक्स कर देना पड़ेगा। ये देखिए बहुत ही अच्छी तरह से आपको लगातार चलाते हुए रहना है जाकि ये अच्छी तरह से चिपके ना और अच्छी तरह से ये मिक्स हो जाए। और ये देखिए बहुत ही अच्छी तरह से आपको जितने भी एक्स्ट्रा पानी है सभी को आपको सुखा लेने हैं। और ये देखिए अच्छी तरह से सूख चुके हैं। उसके बाद मैंने एक चम्मच डाल दिया है इसमें घी, ताकि ये जितने भी चिपक रहे हैं ना एक भी नहीं चिपकेंगे और आराम से एक जगह सिमट के ये आ जाएंगे।
मिठाई में एक चम्मच अगर घी डालने से क्या होता है, एक तो ये चिपकेंगे नहीं और दूसरे इसमें बहुत ही ज़्यादा शाइनिंग आ जाएगी। जैसे दुकान में होते हैं ना, बस वही शाइनिंग आने वाली है आपकी मिठाई में। तो ये इसे अच्छी तरह से आपको सुखा लेने हैं और अब चलिए इसे चेक कैसे करें कि आपका ये जो डो है परफेक्ट हुआ है या नहीं, अब वो जानकारी मैं देने वाली हूँ। तो ये देखिए अच्छी तरह से आपको स्क्रैच करते रहना है, लगातार गैस की फ्लेम थोड़ी सी लो कर देनी है और अच्छी तरह से इसे पका लेना है। और अब चलिए मैं वो चेक करने का तरीका बता रही हूँ कि इसे कैसे चेक करें कि आपका ये डो है वो परफेक्ट है या नहीं। तो थोड़े से आपको हाथों में पोर्शन लेना है, ये देखिए थोड़े से आपको निकालने हैं, मैं छू के देख रही हूँ, ये देखिए ठंडे हो चुके हैं। और अगर थोड़े से मेरे चिपक रहे हैं, देखिए उंगलियों में चिपक रही है, तो थोड़े से ये मैं और पकाने वाली हूँ। अगर ये नहीं चिपकते तो आपको ये डो परफेक्ट बन जाता है, इसलिए थोड़े से मैं अभी और मेहनत करने वाली हूँ, एक से दो मिनट। और एक से दो मिनट में ही अच्छी तरह से बैटर आपका बन के तैयार हो जाएगा। नहीं हो रहा है तो फिर से आप चेक करें, वही प्रोसेस रहेगा। हल अगर हल्के से चिपक रहे हैं तो आपको एक से दो मिनट अच्छी तरह से चलाना पड़ेगा और गैस की फ्लेम बिल्कुल ही कम कर देनी पड़ेगी या फिर आप बंद कर दें और इसे इसी में आपको छोड़ देने हैं। जो मोटे वाले बर्तन होंगे ना उसी में आप छोड़ देंगे तो डो हमारा बहुत ही अच्छी तरह से परफेक्ट तैयार हो जाएगा। और अच्छी तरह से इसे ठंडा होने दें, उसके बाद आप चलिए मैं आगे का प्रोसेस बताती हूँ। तो ये देखिए बहुत ही अच्छी तरह से ये डो है जो मेरा ठंडा हो चुका है। मिठाई को शाही लुक देने के लिए अब मैं कुछ चीज़ें और भी ऐड करने वाली हूँ। अगर आपको घर में नहीं मिलेंगे तो आराम से मार्केट में पाँच से दस रुपये में ये पैकेट मिल जाएंगे और जब भी आप कभी रेसिपी बनाएं तो आप इसका यूज कर सकते हैं। तो मैंने लिया थोड़ा सा ग्रीन कलर, ये देखिए फूड वाले कलर है, आप इसे आराम से थोड़ा सा लेना है, ज़्यादा नहीं लेना है और उसे थोड़ा सा पानी में आपको घोल लेना है। हाथों में थोड़ा सा आपको तेल या घी लगाने हैं और नींबू के साइज के गोले आपको बना लेने हैं। ये देखिए बहुत ही ईजी तरीका है, आराम से बन जाएंगे। जैसे रोटी के गोले बनाते हैं ना, बस उसी तरह बनाने हैं और बीच में थोड़ा सा आपको छेद कर देना है। ये देखिए कोई भी डिज़ाइन आप दे सकते हैं। तो मैं आज ये डिज़ाइन आपको बताने वाली हूँ। वैसे मेरे मिठाई की रेसिपी बहुत सारी डाल रखी है और डिज़ाइन वाली भी रेसिपी बहुत सारी मिल जाएगी आपको। अगर आपको मिठाई बनाने हैं और कुछ अलग डिज़ाइन में बनाने हैं तो आराम से वो जाके मेरे चैनल में आप देख सकते हैं। बहुत सारी मैंने मिठाई की रेसिपी डाली है, ईजी से लेकर आपको हर तरह की मिठाई आपको आराम से घर में बना के आप एंजॉय कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको गोला करना है और गोला आपको अच्छी तरह से तैयार कर लिया है मैंने। ये देखिए गोला कर लिए हैं और ये है घर में ही आपको मिलने वाली लौंग। लौंग तो आपके घर में आराम से मिल जाएगी और नहीं है तो आप मार्केट से आराम से सस्ते दामों में ला सकते हैं। थोड़ा सा डिफरेंट लुक देने के लिए आज मैं इसे कोशिश करने वाली हूँ। तो बीच में इसे आपको अच्छी तरह से प्रेस कर देना है। ये बिल्कुल ही नींबू की तरह आपकी दिखेगी मिठाई और बहुत ही अट्रैक्टिव भी लगती है और बच्चे इसे काफ़ी पसंद करते हैं। और ये देखिए आपको क्या करना है, अच्छी तरह से बीच में हॉल में अच्छी तरह से आपको छेद कर देना है और नहीं करना है तो बीच में अगर नहीं ये सब आपको करना है तो बीच में आप गोल जैसे पहले मैंने बताई थी बस वो तरीका इस्तेमाल कर सकते हैं आप। उसके बाद आपको लेने हैं थोड़े से ग्रीन कलर और ग्रीन कलर को थोड़ा थोड़ा आपको क्या करना है, अच्छी तरह से थोड़े थोड़े आपको टैप टैप कर देना है, ज़्यादा नहीं देना है, बहुत ही हल्का सा देना है ताकि ये पत्ते का थोड़ा सा डिफरेंट लुक आए। बिल्कुल ही हल्का सा ग्रीन और येलो का बहुत ही अच्छा सा कॉम्बिनेशन रहता है। आप इसे आप आराम से रख के एक हफ्ता फ्रिज में आप इसे एंजॉय कर सकते हैं। फ्रिज में रखें और आराम से एक सप्ताह तक आप इस आम वाली रेसिपी को एंजॉय कर सकते हैं। तो कैसी लगी आज की हमारी ये टेस्टी मिठाई बनाने की ये तरीके, ये आप हमें ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं फिर से एक नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।